नमस्कार, Capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। Rahul Gandhi तो इन दिनों जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में स्कीइंग का लुत्फ उठा रहे हैं, पर अडानी पर दिए बयान पर ऐसे फंसे हैं कि उनकी सांसें कश्मीर में भी अटक गई है। Rahul Gandhi ने पीएम नरेंद्र मोदी पर आपत्तिजनक टिप्पणी के मामले में नोटिस पर अपना जवाब लोकसभा सचिवालय को सौंप दिया है। कानूनों का हवाला देते हुए कई पन्नों में विस्तृत जवाब अपना Rahul Gandhi ने सौंपा है, जिसे गुप्त रखा गया है। पर नोटिस में क्या Rahul Gandhi संतुष्ट जवाब दे पाए होंगे? अब आगे क्या होगा, आज इसी पे चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
नोटिस का जवाब तो Rahul Gandhi ने दे दिया, पर क्या ये संतुष्ट जवाब दिया होगा?
देखिए, लंबे चौड़े जवाब देने से, पन्ने भर देने से सही नहीं हो जाती है बातें। अगर कोई एग्जामिनेशन में अपना पेपर लिखता है तो वो अगर 20 पन्नों का एक जवाब क्वेश्चन का दे दिया हजारों शब्दों में, तो इसका मतलब नहीं है कि उस क्वेश्चन का एग्जैक्ट वो जवाब दे पाएगा। क्योंकि ये विशेषाधिकार हनन के जो नोटिस जारी हुई है, इसमें यह पहले से ही तय माना जा रहा था कि Congress और Rahul Gandhi के पास कोई जवाब नहीं है। संसद की प्रक्रिया के अपने कुछ नियम कानून हैं। Rahul Gandhi ने क्या-क्या जवाब देने की बात कही है, Rahul Gandhi पर सवाल क्या उठाया गया था, उनको जो विशेषाधिकार हनन की नोटिस दी गई थी, उसमें कहा गया था कि आपने बिना कोई दस्तावेजी प्रूफ के pm modi के ऊपर आरोप लगाया है। अडानी मामले में आपने सरकार के ऊपर आरोप लगाया, मंत्री के ऊपर और सबसे बड़ी बात प्रधानमंत्री के ऊपर आरोप लगाया। अब संसद की प्रक्रिया के अपने नियम हैं, आप ये आरोप किसी के माध्यम से लगाते कोई दिक्कत नहीं थी। अचानक से बार-बार ऐसा देखा जाता है कि संसद में अखबार की प्रतियां लहराई जाती है, अखबार के रिपोर्ट का हवाला दिया जाता है। उस समय सदन में अगर अखबार में लिखी हुई रखी हुई कोई रिपोर्ट का हवाला देके बताया जाए कि सरकार के ऊपर ऐसा आरोप लगा है और इसकी जांच होनी चाहिए, या ये आरोप अगर सही है तो उनको बर्खास्त किया जाना चाहिए, मंत्री को हटाया जाना चाहिए, ये आरोप उस रिपोर्ट के आधार पर होता है। अब दुनिया के किसी भी बड़े मीडिया हाउस में, अखबार में या फिर कोई रिपोर्ट्स में इस बात का जिक्र किया गया है कि pm modi के कारण अडानी को अपने बिजनेस में बेनिफिट हुआ है। पहले आरोप जो अडानी और मोदी के बारे में Rahul Gandhi ने लगाया कि विदेशों में जहां-जहां pm modi जाते हैं अडानी पहुंच जाते हैं, pm modi उनके लिए व्यवस्था बना के रखते हैं और फिर अडानी को वहां पर इन्वेस्टमेंट का मौका मिल जाता है।
ये कोई भी ऐसा जो अखबार हो, मीडिया हाउसेस हो, या किसी भी तरीके से कोई रिपोर्ट छपी हो इस पर कि pm modi ब्रिटेन गए, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री से बातचीत हुई और उसके बाद अडानी को जो ब्रिटेन में पहले से इन्वेस्टमेंट चल रहा था उसके बाद कोई नया कॉन्ट्रैक्ट मिला, उसमें pm modi का कोई योगदान है, या फिर अफ्रीकन कंट्री में गए, या फिर जो साउथ अफ्रीका में चल रहा है उनका कारोबार। अगर अडानी के पुराने बिजनेसेस को देखेंगे तो ये Congress के समय में अडानी ने ऑस्ट्रेलिया में कोल माइंस का लाइसेंस लिया था। ये Congress के समय की बात है। उस समय ये जो यहां पर कोस्टल एरिया में इलेक्ट्रिक पावर जो डेवलपमेंट होता था उसके लिए ये नियम बनाया गया था कि कोस्टल एरिया का जो भी पावर प्लांट होगा उसके लिए कोयला हिंदुस्तान से नहीं लिए जाएंगे, वो बाहर से लाए जाएंगे ताकि हमारा कोल का जो भंडार है वो लंबे समय तक चलता रहे। वहां पर अडानी को कुछ परेशानियां भी हुई थी, कोल माइंस के खिलाफ प्रदर्शन भी हुए थे, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की जो कंपनियां हैं वो चाहती थी कि हमारे यहाँ के भी किसी कंपनी को ये ठेका मिले, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के गवर्नमेंट ने अडानी को दिया था इसके लिए कि वहां से कोयला लाएं और यहाँ पावर प्लांट में उसका यूज करें। लेकिन हुआ क्या, उस समय तो Congress की सरकार थी, लेकिन फिर भी कोई समस्या उस समय नहीं हुई। तो उसी तरीके से आप अगर आरोप लगाए विदेश में जाते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और साथ में अडानी जाते हैं और अडानी के लिए माहौल क्रिएट करते हैं, इसका जवाब आपके पास क्या हो सकता है? क्या आपके पास उस देश की किसी खुफिया एजेंसी की रिपोर्ट है जिसका हवाला देंगे? आप ये बताएंगे कि हमने ये रिपोर्ट तैयार जो की है वो उस आधार पर की है कि जो क्रोनोलॉजी रहा है, अडानी वहां पर पहले से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और उसके बाद pm modi का दौरा होता है वहां पर, वहां दौरा होने के बाद कुछ महीने बाद ही अडानी को एक और कॉन्ट्रैक्ट मिलता है। तो ये कोई सबूत है, इसके दस्तावेजी प्रमाण है? ये तो क्रोनोलॉजी स्थापित किया जा सकता है। ऐसा कह देंगे कि पिछले दिनों जो Rahul Gandhi थे वो विदेश दौरे पर गए और उन्होंने गुप्त समझौता किया आईएसआई के साथ और इसके आधार पर भारत सरकार उनको गिरफ्तार कर ले कि मुझे तो पता चला है कि उस समय जो Rahul Gandhi विदेश दौरे पर थे, गुप्त दौरा किया था इन्होंने, कहीं गए थे इसका पता भी नहीं था, ये गए थे आईएसआई के साथ मीटिंग करने के लिए कश्मीर में, उसके बाद ही विस्फोट हुआ है, इसलिए Rahul Gandhi को गिरफ्तार कर लिया जाए। वही मसला यहां पर है। इन लोगों ने कहा कि pm modi ने अडानी को यहां तक पहुंचाने में अहम भूमिका निभाई। अब अडानी खुद बोल रहे हैं, अगर उनके आधार पर देखा जाए, उनके बयान और इंटरव्यू के आधार पर देखा जाए, तो अडानी ने तो खुद बोला है कि सबसे पहले उनको फायदा राजीव गांधी की सरकार में मिली। तो क्या उनके ऊपर मामला दर्ज होना चाहिए कि राजीव गांधी जो पूर्व प्रधानमंत्री थे, उस समय उन्होंने एग्जिम पॉलिसी लाई, एग्जिट एक्सपोर्ट इंपोर्ट पॉलिसी, उससे अडानी को एक्सपोर्ट हाउस खोलने में मदद मिली और उसी के कारण अडानी इतने बड़े बिजनेसमैन बने। इसके अलावा राज, इंदिरा गांधी के समय में अंबानी, धीरूभाई अंबानी के साथ मीटिंगों का जिक्र किया जाता। तो ये जो मामला संसद में इन्होंने उठाया है उनका कोई भी दस्तावेजी प्रमाण नहीं है। हिंडनबर्ग रिपोर्ट की बात आप कर रहे हैं, जेपीसी जांच की बात आप कर रहे हैं, इससे कोई परहेज नहीं है। अगर इस मामले में विशेषाधिकार हनन के नोटिस जारी होनी होती तो इसके अलावा Rahul Gandhi के अलावा कांग्रेस के दूसरे मेंबर ने भी ये बात कही थी, अधीर रंजन चौधरी ने भी उठाई थी बात, इन लोगों के खिलाफ भी नोटिस जारी होता। लेकिन Rahul Gandhi ने क्या बोला? Rahul Gandhi ने हर अपने चार पांच सेंटेंस के बाद इस बात का जिक्र किया कि हिंडनबर्ग रिपोर्ट में कहा गया है कि अडानी शेयर मैनिपुलेशन करता है सेल कंपनियों के माध्यम से और अडानी को pm modi का संरक्षण प्राप्त है। ये दोनों गठजोड़ की बात और आपके कहने पर जो कांग्रेस के नेता अडानी मोदी भाई भाई के नारे लगाए, इसका सबूत आप कहां से दे पाओगे? आपने क्या रिपोर्ट दिया है? जो ज्यादा पन्नों की रिपोर्ट है ना, उसका मतलब यह होता है कि आप बातों से कानून को घुमा फिराकर तोड़ मरोड़ करने की कोशिश कर रहे हो, जैसे ये लोग कोर्ट में करते रहे। अभी संघ के पत्रिका में एक रिपोर्ट छपी है जिसमें बार-बार इस बात का जिक्र किया गया है कि ये जो भारत विरोधी ताकतें हैं वो सुप्रीम कोर्ट का भी इस्तेमाल अपने फायदे के लिए करता रहा है। किस तरीके से? तो ये बार-बार हर बात के लिए सरकार के फैसलों को चैलेंज करता है और अपने बचाव में मनगढ़ंत कहानियां गढ़ के कोर्ट से ये आगे डेट बढ़ाते रहता है, इसलिए फैसला आने में सालों साल लग जाते हैं। जैसे Rahul Gandhi के मामले में है, बारह साल से मामला चल रहा है नेशनल हेराल्ड का, अभी तक ये जमानत पर बाहर है। तो इसी तरीके से ये कोशिश कर रहे हैं कि हम लंबे चौड़े स्पीच लिखेंगे, उसमें इधर उधर की बातें लिखेंगे, अडानी के बारे में लिखेंगे कि अडानी 2000 में इस स्थिति में था, 2012 में कैसे उसका बिजनेस बढ़ा, 2014 में तेजी से बढ़ा है, उससे पहले जो इसका बिजनेस बढ़ा वो जब आप गुजरात में सीएम थे नरेंद्र मोदी, तो उस समय अडानी पावर इतना बढ़ा, अडानी का पोर्ट वाला बिजनेस इतना बढ़ा। ये सारे आंकड़े प्रस्तुत करके बता के ये गोल मोल करके जवाब दे के चाहते हैं कि हम इससे बाहर निकल जाएं, लेकिन बाहर निकल पाएंगे ये बड़ा सवाल है, क्योंकि ये जो जवाब दिए हैं अभी स्पीकर के ऑफिस के पास पहुंचा है।
लेकिन बाहर निकल पाएंगे?
अब उसकी जांच की जाएगी, एक एक पॉइंट को देखा जाएगा। अब इनके पास जवाब सही हो ही नहीं सकता, क्योंकि अगर जवाब होता तो हिंदुस्तान के हर सामान्य व्यक्ति को यह पता होता कि मोदी और अडानी के कनेक्शन के बारे में इंडिया में किसी मीडिया हाउस की रिपोर्ट आई है, किसी अखबार में रिपोर्ट आई है। जो भी अभी तक जितने बड़े घोटाले घपले हुए वो सारे के सारे कहीं ना कहीं अखबार के माध्यम से ही बाहर आए, चाहे टू जी हो, कोल स्कैम हो, सबके बारे में कैक रिपोर्ट आई थी, लेकिन ब्रेक तो किसी अखबार वाले ने किया था, किसी चैनल वाले ने किया था, मीडिया से ही ये खबर ब्रेक हुई। क्या अभी तक कोई रिपोर्ट है जो ये बता सके कि pm modi ने अडानी को कुछ भी प्रॉफिट दिलाया हो? ये मनगढ़ंत कहानियां हैं, तो इसका जवाब ही नहीं है आपके पास, दस्तावेज ही नहीं है, प्रूफ ही नहीं है, तो जवाब देंगे कैसे? इसके लिए आपको सजा मिलेगी और सजा अब स्पीकर तय करेंगे कि इनको कितने सत्र के लिए सस्पेंड किया जाए, या फिर अगर नजीर पेश करना है कि Lok Sabha में और पार्लियामेंट के किसी सदन में, राज्यसभा में अगर इस तरीके के आरोपों से बचना है तो स्पीकर को कड़ा से कड़ा एक्शन लेना चाहिए और इनको इस पूरे कार्यकाल के लिए सस्पेंड करना चाहिए या फिर Lok Sabha से बर्खास्त करना चाहिए। ये कड़ा, कड़ा एक्शन तो लेने की जरूरत है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो Rahul Gandhi के खिलाफ विशेषाधिकार हनन और सदन की अवमानना के लिए तत्काल कार्रवाई की मांग की गई थी, क्योंकि Rahul Gandhi ने सदन की गरिमा को दरकिनार कर बिना सबूत के pm modi पर कई बड़े-बड़े आरोप लगाए थे। आरोपों पर जवाब भी मांगा गया, जिससे अब बुरे तरह से फंस गए हैं Rahul Gandhi. Rahul Gandhi ने विशेषाधिकार हनन के नोटिस का जवाब Lok Sabha सचिवालय को तो भेज दिया है। राहुल ने अपने जवाब में बयान को कानून सम्मत बताया है। राहुल ने यह भी लिखा कि उनके बयान में कुछ भी ऐसा नहीं था जिससे विशेषाधिकार का हनन होता है, पर यह तो Rahul Gandhi का पक्ष है। Lok Sabha सचिवालय की तरफ से राहुल के नोटिस पर आगे क्या कार्रवाई होगी ये तो आने वाला वक्त बताएगा। आज के हमारे शो में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।